नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आपके लिए पर डे नए नए टॉपिक से अलग अलग तरीके के वीडियो लेकर आता हूं। आज हम सीरीज कवर कर रहे हैं 1000 क्वेश्चंस की, जिसमें हम 601 से 700 तक क्वेश्चंस पढ़ेंगे। ये वन लाइनर फॉर्मेट में प्रश्न रहेंगे जो कि प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं और महत्वपूर्ण रूप से जनरल नॉलेज के सेक्शन में रिपीट पर पूछे जाते हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और कमेंट करके जरूर बताएं कि कैसा लगा। अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो रोज इसी प्रकार के वीडियो प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ था? तो 1961 में अर्जुन पुरस्कार शुरू हुआ था। भारत की मानक रेखा कौन सी है? तो बयासी दशमलव पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा जो इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है, भारत की मानक समय रेखा है। मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो विनोबा भावे जी मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय थे। मोनालिसा किसकी विश्वविख्यात पेंटिंग है? तो लियोनार्डो दा विंची की विश्वविख्यात पेंटिंग है मोनालिसा। हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे? तो धर्मवीर जी हरियाणा के पहले राज्यपाल थे। दक्षिणी ध्रुव और दक्ष-, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? तो इसे हम देख-, देशांतर रेखा कहते हैं। महात्मा गांधी की हत्या कब और किसने की थी? तो 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे द्वारा महात्मा गांधी जी की हत्या हुई थी। भारत में कौन सा अनाज सबसे ज्यादा खाया जाता है? तो चावल भारत में सबसे ज्यादा खाया जाता है। थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। राजस्थान के माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा के मंदिर किस धर्म से संबंधित है? तो दिलवाड़ा के मंदिर जो है यह जैन धर्म से संबंधित है। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो महानदी पर हीराकुंड बांध बनाया गया है। दिल्ली स्थित जामा मस्जिद किसने बनवाई थी? तो शाहजहां ने दिल्ली स्थित जामा मस्जिद बनवाई थी। शांतिकाल का सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार कौन सा होता है? तो अशोक चक्र शांतिकाल का सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार होता है। डेयरी, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो करनाल हरियाणा में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थित है। भगवान बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिया गया पहला प्रवचन बौद्ध धर्म में क्या कहलाता है? तो इसे हम धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाते हैं। 1526, 1556 और 1761 के तीन ऐतिहासिक युद्ध जो है किस नगर में हुए थे? तो ये पानीपत में हुए थे, जो कि हरियाणा राज्य में पड़ता है। हाल ही में किस राज्य में अलग हाल ही में किस राज्य से अलग करके तेलंगाना राज्य बना है? तो आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना राज्य बना है। भारत के पश्चिमी तट पर कौन सा सागर है? तो पश्चिमी तट पर अरब सागर स्थित है। यूनेस्को का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो पेरिस फ्रांस में यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ पचानवे में विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी। शिक्षा का किंडरगार्टन पद्धति किसकी देन है? तो फ्रोबेल की देन है किंडरगार्टन पद्धति। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई? तो 1961 में एनसीईआरटी की स्थापना हुई। तानसेन किसके दरबार में संगीतज्ञ था? तो अकबर के दरबार में तानसेन संगीतज्ञ था। कौन 4 वर्ष तक अकबर का संरक्षक रहा? तो बैरम खान 4 वर्ष तक अकबर का संरक्षक रहा।
पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो पंडित रविशंकर का संबंध सितार नामक वाद्य यंत्र से है। पेनाल्टी कॉर्नर का संबंध किस खेल से है? तो पेनाल्टी कॉर्नर का संबंध हॉकी खेल से है। उत्तरी भारत में सर्दियों में वर्षा का कारण क्या था? तो पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी भारत में सर्दियों में वर्षा का मुख्य कारण था। देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो देवधर ट्रॉफी क्रिकेट खेल से संबंधित है। रूस की मुद्रा कौन सी है? तो रूबल रूस की मुद्रा है। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रसिद्ध बंदरगाह कौन सा था? तो सिंधु घाटी सभ्यता का प्रसिद्ध बंदरगाह लोथल था। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो ऋषभदेव जी जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो लुम्बिनी जो कि नेपाल में है, गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। भगवान महावीर जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर थे? तो भगवान महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? तो प्रतिभा पाटिल जी भारत की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। कटक किस नदी पर बसा हुआ है? तो उड़ीसा में महानदी के किनारे कटक बसा हुआ है। बाइनरी भाषा में कितने अक्षर होते हैं? तो बाइनरी भाषा में दो अक्षर होते हैं। लेन का विस्तार क्या होगा? तो लोकल एरिया नेटवर्क लेन का विस्तार होता है। गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो कुशीनगर में गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी। गोवा पुर्तगाली शासन से कब आजाद हुआ था? तो उन्नीस सौ इकसठ में गोवा पुर्तगाली शासन से आजाद हुआ था। बक्सर का युद्ध कब हुआ जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों का बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अधिकार हो गया? तो यह सत्रह सौ चौसठ में जो है हुआ था बक्सर का युद्ध, जिसके परिणाम स्वरूप बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अंग्रेजों का जो है प्रशासन हो गया था। रेगुलेटिंग एक्ट कब लागू हुआ था? तो सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट लागू हुआ था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने मुगल शाह, मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कैद करके कहाँ भेज दिया था? तो बर्मा म्यांमार में भेज दिया था। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो 9 जनवरी 1915 को लौटे थे। भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी है? तो आलम आरा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत सातवें नंबर पर आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। भारत की स्थलीय सीमा कितनी है? तो 15,200 किलोमीटर भारत की स्थलीय सीमा है। भारत का पूर्व से पश्चिम तक का विस्तार कितना है? तो 2933 किलोमीटर भारत का पूर्व से पश्चिम तक का विस्तार है। तिरंगे झंडे का, तिरंगे झंडे को संविधान सभा से, संविधान सभा ने कब राष्ट्रीय झंडे के रूप में अपनाया था? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को तिरंगे झंडे को संविधान सभा ने राष्ट्रीय झंडे के रूप में अपनाया था। जनगण मन को संविधान सभा ने कब राष्ट्रगान घोषित किया था? तो 24 जनवरी 1950 को जनगण मन को संविधान सभा ने राष्ट्रगान घोषित किया था। खुदा बख्श पुस्तकालय कहाँ पर है? तो खुदा बख्श पुस्तकालय पटना में स्थित है। सत्रह सौ चौरासी में कोलकाता में किसने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? तो यह स्थापना विलियम जोन्स ने की थी। बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। किस संविधान संशोधन द्वारा सोलह, छह से चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया? तो छियासीवां संविधान संशोधन था। किस मौलिक अधिकार को चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया? तो संपत्ति का अधिकार चवालीसवें संशोधन के द्वारा हटा दिया गया।
तेईस दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा क्या कहलाती है? तो इसे हम कर्क रेखा कहते हैं। सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो सशस्त्र सेना झंडा दिवस जो है सात दिसंबर को मनाते हैं। भारत पाक सीमा पर रेखा जो है वो किस नाम से जानी जाती है? तो भारत पाक सीमा रेखा जो है रेड क्लिफ रेखा के नाम से जानते हैं। भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पर है? तो बैरन द्वीप अंडमान निकोबार में भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। किस भारतीय राज्य की दो राजधानियां हैं? तो जम्मू कश्मीर की शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन दो राजधानियां हैं। अमेरिका ने कौन सा राज्य सत्रह अठारह सौ सड़सठ में रूस से खरीदा था? तो अठारह सौ सड़सठ में रूस से अमेरिका ने अलास्का को खरीदा था। विश्व विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तो विकलांग दिवस विश्व विश्व विकलांग दिवस तीन दिसंबर को हर साल मनाते हैं। होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? तो होपमैन कप टेनिस खेल से संबंधित है। नवगठित तेलंगाना राज्य का पहला मुख्यमंत्री कौन था? तो चंद्रशेखर राव जी थे। भारत श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी स्थित है? तो मन्नार की खाड़ी स्थित है। अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो गुरु शिखर है। किस देश की समुद्री सीमा सबसे बड़ी है? तो कनाडा की समुद्री सीमा सबसे बड़ी है। किस देश की स्थल सीमा सबसे बड़ी है? तो चीन देश की स्थल सीमा सबसे बड़ी है। म्यांमार बर्मा की मुद्रा कौन सी है? तो क्यात नाम से जानी जाती है मुद्रा म्यांमार बर्मा की। मौसम संबंधित परिवर्तन वायुमंडल की किस परत में होते हैं? तो यह क्षोभ मंडल में होते हैं। संसार का सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो दक्षिण चीन सागर संसार का सबसे बड़ा सागर है। गौतम बुद्ध द्वारा उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है? तो इसे हम महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। भारत में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद है। भारत के किस राज्य की सीमा चीन, नेपाल, भूटान से मिलती है? तो सिक्किम प्रश्न का सही उत्तर है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम में स्थित है। उन्नीस सौ बारह में अल हिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो मौलाना अब्दुल कलाम ने शुरू किया था। महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में थे? तो कनिष्क के दरबार में थे। भारत में मेट्रो पुरुष कौन कहलाते हैं? तो श्रीधरन कहलाते हैं। भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जेबी कृपलानी जी थे। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? तो उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच में हुआ? तो मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था। आरबीआई के नए नियमों के अनुसार चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता कितने समय की रहती है? तो यह तीन माह तक की रहती है। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच सेवन वाराणसी से कन्याकुमारी तक सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। संगमरमर किसका परिवर्तित रूप है? तो यह चूना पत्थर का परिवर्तित रूप है। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यह जिनेवा में स्थित है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन स्थगित कर दिया था? तो असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था। केरल के तट को क्या कहते हैं? तो मालाबार तट कहते हैं। जैदावस्था किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? तो यह पारसी धर्म की धार्मिक पुस्तक है। भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले कब गाया गया था? तो उन्नीस सौ ग्यारह के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? तो एच टू है। प्रकृति में पाया जाने वाला कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो यह हीरा है। समुद्री जल में लवण की औसत मात्रा कितनी होती है? तो तीन दशमलव पाँच प्रतिशत होती है। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री जी होते हैं।
सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो 326 बीसी में किया था। भारत का संविधान कितने समय में तैयार हुआ था? तो दो साल ग्यारह माह अठारह दिन में तैयार हुआ था भारत का संविधान। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। संविधान की किस धारा के अंतर्गत राज्यपाल किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश कर सकता है? तो अनुच्छेद धारा 356 के तहत हो सकता है। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड ने प्रोटॉन की खोज की थी। भारत में प्रथम परमाणु बिजली घर कहां पर स्थापित है? तो यह तारापुर में स्थापित है। शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने शांति निकेतन की स्थापना की थी। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ? तो 1969 में शुरू हुआ था। गौतम बुद्ध द्वारा देहत्याग की घटना क्या कहलाती है? तो इसे महापरिनिर्वाण कहते हैं। प्रथम बौद्ध काउंसिल कहाँ और किसके शासनकाल में हुई थी? तो चार सौ तिरासी बीसी में राजगृह स्थान पर अजातशत्रु के काल में हुई थी। सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? तो 6000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। सवाना घास के मैदान किस महाद्वीप में है? तो यह अफ्रीका महाद्वीप में है। किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था लागू हुई? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था लागू हुई थी। तो दोस्तों ये थे हंड्रेड क्वेश्चन। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें, अपने दोस्तों को जरूर चैनल से जोड़ें। कल फिर नए वीडियो के साथ में मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।